Hello student, Nirbhay one one YouTube channel में आपका स्वागत करता हूँ। स्टूडेंट, इस video में बात करेंगे HPCL की तरफ से एक नया वैकेंसी आया है, इसके बारे में पूरा डिटेल एडवर्टाइजमेंट ये डिस्कस करेंगे। हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, ठीक है, HPCL। आप लोग को भी पता होगा HPCL एक महारत्ना कंपनी है, ठीक है। तो इसमें ऑल ओवर इंडिया से आप कोई भी स्टूडेंट ऑल स्टेट से बिलोंग्स करते हैं तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो वैकेंसी रखा गया है diploma student, diploma student और bsc student के लिए रखा गया है, बीएससी या एमएससी स्टूडेंट के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए जो इम्पोर्टेंट जो डेट बताया गया है ऑनलाइन एप्लीकेशन का 22/4/2022 और लास्ट डेट ऑनलाइन एप्लीकेशन 21/5/2022, ठीक है। इसका एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है, तो आप लोग जाके इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। इससे पहले बता दें कि जो भी स्टूडेंट चैनल पे न्यू स्टूडेंट है, चैनल सब्सक्राइब करके रखिए ताकि कोई भी अपडेट आएगा तो सबसे पहले आपको जानकारी मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जो, जो पोस्ट रखा गया है ऑपरेशन टेक्नीशियन के लिए diploma in chemical engineering में चाहिए और यहाँ पे जो वैकेंसी है टोटल 94 वैकेंसी है, ठीक है। और उसके बाद बॉयलर टेक्नीशियन के लिए जो पोस्ट है यहाँ diploma in mechanical engineering और desirable first class boiler attendant competency certificate अगर है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर नहीं भी है तो फिर भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पे जो वैकेंसी है टोटल 18 वैकेंसी है। उसके बाद बॉयलर टेक्नीशियन हो गया। उसके बाद मेंटेनेंस टेक्नीशियन के लिए है जो कि मैकेनिकल स्टूडेंट के लिए है, diploma in mechanical engineering से कब किए हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। 14 यहाँ पे पोस्ट है। उसके बाद मेंटेनेंस टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल के लिए diploma in electrical engineering है तो अप्लाई कर सकते हैं, 17 पोस्ट यहाँ पे रखा गया है। उसके बाद maintenance technician instrumentation diploma in instrumentation engineering या इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल या इंस्ट्रूमेंटेशन एंड इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन से अगर diploma किए हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। इस पोस्ट में टोटल 9 पोस्ट रखा गया है। उसके बाद लैब एनालिस्ट के लिए है BSc math physics and chemistry से अगर किसी भी एक सब्जेक्ट से किए हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, या एमएससी केमिस्ट्री से फर्स्ट क्लास से किए हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए 16 पोस्ट रखा गया है। उसके बाद जूनियर फायर या सेफ्टी इंस्पेक्टर के लिए जो है साइंस ग्रेजुएट स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं विथ हैवी मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। तो यहाँ पे 18 पोस्ट रखा गया है। उसके बाद यहाँ पे जो वैकेंसी के बारे में जो बताया गया है इसमें आपको क्या काम मिलेगा ये इसके बारे में पूरा डिटेल में बताया गया है, ठीक है। कौन से पोस्ट में क्या-क्या करना पड़ेगा ये सब बताया गया है। उसके बाद आ जाता है यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन में, तो यहाँ पे देखेंगे कि जो भी आपका डिग्री है उसमें से उसमें सिक्सटी परसेंट आपका जो है स्कोर होना चाहिए और एस सी एस टी के लिए यहाँ पे फिफ्टी परसेंट है। उसके बाद मिनिमम एज जो रखा गया है अठारह साल और मैक्सिमम एज पच्चीस साल रखा गया है, ठीक है। और एज रिलैक्सेशन जो मिलता है वो आपको मिल जाएगा। उसके बाद selection methodology में दो तरह का यहाँ पे होने वाला है। पहला तो होगा आपका सीबीटी होगा और दूसरा जो होगा आपका स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। क्या होगा? स्किल टेस्ट। दो दो तरह से आपका जो है यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है, फाइनल सिलेक्शन। सीबीटी में आपका जो है एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा जाएगा जो कि इसी के बेसिस पे पूरा मेरिट बनेगा, ठीक है। और दूसरा जो है स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट जो है सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है, सिर्फ आपको जो है ये क्वालिफाई करना है, उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद मेडिकल आपका फिर होगा, उसके बाद आपका जाके सिलेक्शन होने वाला है। उसके बाद बताया गया कि how to apply, ठीक है। यहाँ पे जो सैलरी वगैरह में भी बताया गया है कि छब्बीस हज़ार से स्टार्टिंग रहेगा और छिहत्तर हज़ार तक जाएगा, प्लस में H R A D A जो भी मिलता है सब आपको मिलेगा अलग से। उसके बाद how to apply, यहाँ पे अप्लाई आप कैसे कर सकते हैं, तो ये जो इसका साइट है यहाँ से जाके, उसके बाद करियर के सेक्शन में जाएंगे, जॉब ओपनिंग में जाएंगे तो वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। आपका इसका जो एप्लीकेशन अप्लाई का लिंक इसका video के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से क्लिक करेंगे, डायरेक्ट एप्लीकेशन वहाँ से स्टार्ट कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन डेट भी दिया है कि online application will be accepted बारह बजे से बाईस चार दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो जाएगा और रात बारह बजे तक इक्कीस पाँच दो हज़ार बाईस तक आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद payment of application U R O B C E W S candidate के लिए जो पेमेंट करना है नॉन रिफंडेबल अमाउंट होगा वो पाँच सौ नब्बे रुपया प्लस जी एस टी अलग से लगेगा। S C S T P W D candidate के लिए यहाँ पे कोई भी फी नहीं देना पड़ेगा। मोड ऑफ पेमेंट कैसे कर सकते हैं, तो आप पेमेंट जो है online through debit card, credit card, UPI, net banking के थ्रू यहाँ पे आप पे कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उसको और डिस्कस कर देता हूँ मैं। और इस किसी तरह का आपको प्रॉब्लम आता है तो इसका जो है ईमेल यहाँ पे जो देख रहे हैं इस पे जाके कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था पूरा शॉर्ट नोटिफिकेशन और आज से अप्लाई होना स्टार्ट हो चुका है, तो आप लोग ज़रूर अप्लाई कीजिए। अगर video अच्छा लगा है ज़रूर एक बार लाइक कर दीजिएगा। Take care, bye bye.